हे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है Prince और दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी Me Users के लिए काफी अच्छी वीडियो लाया हूँ इसमें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ पांच अमेजिंग थीम्स आपके Me Smartphones के लिए तो यह आपके theme stores में available है और पांचों ही बहुत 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 हीन है तो शुरुवात करते हैं पहली theme से जो की है Taprobane Sayan नाम बहुत अजीब है लेकिन theme बहुत simple और minimalistic है देख सकते हो यहाँ पर यह आपको अपने theme stores में मिल जाएंगी सारी themes free है बस एक theme थोड़ी premium है जो आप add देखकर purchase कर सकते हैं मतलब add देखकर download कर सकते हैं 30 second की ads का बहुत पंगा है यार Xiaomi के devices में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यह theme काफी simple minimalistic लग रही है wallpaper भी simple blue सा है और थोड़ा overall beach theme रखी गई है icons भी उससे नहीं मिला है तो आप इसे try कर सकते हैं बढ़ते हैं next theme की तरफ अब जो next theme मैंने इसमें चुनी है वो पहली theme से बिल्कुल different है क्योंकि यह है big world बिल्कुल अतरंगी और चटक मटक वाली theme है लेकिन minimal colors में तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यह जो colors है जैसे अभी search bar dark है अगर आप normal theme प्याने बल हो जाएंगे तो normal हो जाएगा उसमें कोई बड़ी बात नहीं है तो यहाँ पर इस theme में icons आप देख सकते हो icons कितने बहतरीन लग रहे हैं मतलब play store, gallery, chrome इन सब के icons बहुत amazing लग रहे हैं काफी detailing है icons में उपर की side आप लोग देख सकते हो wallpaper के साथ जो time vibe है कितने अच्छे से जा रहा है तो इस theme को ज़रू try करना है मेरी one of the favorite है बढ़ते हैं next theme की तरफ CL version 2 CL version 2 काफी अच्छी theme है इसका version 1 मैंने पहले वाली वीडियो में cover किया है आपको उपर cards में देखने को मिल जाएगी उसमें भी काफी बहतरीन themes हैं वो भी check कर सकते हैं इसका wallpaper देख सकते हो do more मतलब wallpaper काफी inspire और motivating है तो काफी colorful wallpaper है अच्छा लग रहा है overall यहाँ पे इसके जो icons है काफी simple और dark theme है अगर आपको dark theme अपने phone में पसंद है तो यह theme आपके लिए है dark theme enable कर दीजिए phone की और इसको as a theme set कर लीजिए अपने device पे सारा काम आपका बन जाएगा आप देख सकते हो इस ताइम मैंने light theme मतलब select कर रहे है तो search bar light है otherwise dark होता बढ़ते हैं next theme की तरफ वगेरा clock वगेरा सब कुछ change है even इसकी lock screen भी काफी change हो जाती है हाला कि इसमें यहां पर आप लोगों को बागी changes देखने को नहीं मिलते है जैसे notification shade में कोई changes देखने को नहीं मिलते है डाइलर में कोई changes देखने को नहीं मिलते है but still icon काफी अच्छे है और clock भी आप देख सकते हो काफी amazing लग रही है wonder woman center में है बढ़ते हैं next theme की तरफ जो की है android q stock अब यह बिल्कुल stock theme है और सबसे ज़्यादा customizing theme है यह आपके me device के लिए अकर आपको me UI बिल्कुल भी नहीं पसंद तो यह me UI का complete जो taste है वो बिल्कुल हटा देगा उपर की तरफ आप लोग देख सकते हो status bar भी change हो गया even जो battery का icon है वो भी horizontal से vertical हो गया है जो की stock android में आता है wallpaper भी change हो गया है और जो icons है वो बिल्कुल android q यानि की android stock हो गए है तो wallpapers भी आप देख सकते हैं change कर सकते हैं left side पर double tap करके wallpaper change हो जाएंगे अगर आप double tap करेंगे तो wallpaper change हो जाएंगे 4-5 wallpaper का collection है जो आप change कर सकते हैं तो बिल्कुल stock theme है देखने में काफी अच्छी लगती है मुझे personally पसंद आई ये theme और जो big world है वो तो मेरी favorite theme है उन्हें भी आप try कर सकते हैं सारी themes बिल्कुल free है me store पे available है तो आप वहाँ से download कर लीजेगा description में सभी के आपको correct names मिल जाएंगे I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है पस्ति आप आपको पस्ति आपको पस्ति आपको